नमस्कार, स्वागत है आपका Mechtechiti YouTube channel में। Mechtechiti YouTube channel में हम Madhya Pradesh ITI training officer में FITTER TRADE के लिए एग्ज़ाम्स की तैयारी करवा रहे हैं, जिसके तहत हम लेकर के आते हैं आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि सिलेबस से रिलेटेड आपके पूरे कंप्लीट सिलेबस को कवर करेंगे। आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे बेसिक फिटिंग ऑपरेशन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो चलिए देखते हैं। तो अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे हमारे आने वाले वीडियोस आपसे मिस ना हो। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो आपके सामने पहला प्रश्न आज की क्लास का है, name the part of file marked as X. आपके सामने दिख रहा है कि एक फ़ाइल का पिक्चर यहाँ पर दिया हुआ है, इस फाइल में एक्स पोर्शन को मार्क किया हुआ है, तो इस एक्स पोर्शन का नाम आपको बताना है। आपके ऑप्शंस हैं हील, टैंक, फेरूल और फाइल लेंथ। तो सही आंसर है हील। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है what is the use of try square. Try square का उपयोग क्या है? ट्राई स्क्वायर आप लोगों ने देखा होगा 90 डिग्री भी ट्राई स्क्वायर को 90 डिग्री कहा जाता है, तो उसका उपयोग आपको बताना है। <clears throat> आपके ऑप्शंस हैं टू चेक राइट एंगल, समकोण की जांच करने के लिए, टू चेक एक्यूट एंगल, न्यून कोण की जांच करने के लिए, टू चेक ऑब्ट्यूस एंगल, अधिक कोण की जांच करने के लिए, तथा टू चेक स्ट्रेट एंगल, सीधे कोण की जांच करने के लिए। क्वेश्चन बताते समय ही मैंने कहा था इसका दूसरा नाम 90 डिग्री भी होता है, एल स्क्वायर भी होता है तथा इंजीनियर स्क्वायर भी होता है। ट्राई स्क्वायर का अगर दूसरा नाम 90 डिग्री भी है, आम बोलचाल भाषा में 90 डिग्री भी है, तो जाहिर है कि ये राइट एंगल, अ, चेक करने के लिए, यानी कि 90 डिग्री यानी समकोण चेक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो सही आंसर होगा ए। अगला प्रश्न आपके सामने है, which marking media is poisonous. कौन सा मार्किंग मीडिया पॉइजनस है? मार्किंग मीडिया आप सभी को पता है कि जब आप मार्किंग करते हैं बेसिक फिटिंग ऑपरेशन के दौरान, जब आप मार्किंग करते हैं तो मार्किंग करने के लिए एक मीडियम का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे प्लेट वगैरह पे आपको मार्क करना है, निशान लगाना है, एज पर ड्राइंग आपको मार्किंग करनी है, तो आपको एक मार्किंग मीडिया की ज़रूरत होती है। तो आपको बताना है कि दिए गए मार्किंग मीडिया में से कौन सा मार्किंग मीडिया पॉइजनस है यानी जहरीला है। आपके ऑप्शंस हैं white wash, Prussian blue, copper sulphate तथा सेल्यूलोज लेकर। इसमें से सी ऑप्शन सही है, कॉपर सल्फेट। कॉपर सल्फेट यानी सी ओ एस ओ फोर जो है, अ, जहरीला या पॉइजनस मार्किंग मीडिया है। अगला प्रश्न, which part of universal surface gauge holds the scriber. बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है लेकिन अच्छा प्रश्न है। आपने स-, सरफेस गेज देखा होगा, यूनिवर्सल सरफेस गेज देखा होगा, जिसे हम मार्किंग ब्लॉक भी बोलते हैं। आपको बताना है कि मार्किंग ब्लॉक में कौन सा पार्ट ऐसा होता है जो सब्सक्राइबर को होल्ड करता है। आपके ऑप्शंस हैं snug, guide pin, rocker arm तथा फाइन एडजस्टमेंट स्क्रू। इसका सही आंसर है स्नग। प्रश्न नंबर 5 आपके सामने आ गया है। इसमें आपको बताना है कि ये जो सामने एक पिक्चर दिया हुआ है ये एक प्रकार की वाइस है, तो इस वाइस का नाम आपको बताना है। आपके ऑप्शंस हैं pin vice, pipe vice, hand vice तथा क्विक रिलीजिंग वाइस। तो इसका सही आंसर है सी, हैंड वाइस। ये एक हैंड वाइस है।
अगला प्रश्न आ चुका है आपके सामने, a new hacksaw blade after a few stroke becomes loose because of. आपने देखा होगा हेक्सा जो होता है, हेक्सा फ्रेम में जो नई ब्लेड लगाई जाती है, नई ब्लेड जब आप लगा करके, अ, हेक्सॉइंग करते हैं तो हेक्सॉइंग करने के शुरुआत करने के, नई ब्लेड से जब आप शुरुआत करते हैं तो शुरुआत करने के दो तीन स्ट्रोक लगाने के बाद में वो ब्लेड ढीली हो जाती है, तो उसका क्या कारण होता है? आपके ऑप्शंस हैं स्ट्रेचिंग ऑफ ब्लेड, ब्लेड खिंच जाती है। दूसरा ऑप्शन है wrong pitch of the blade, blade को गलत की गलत पिच होना। तीसरा ऑप्शन है improper selection of saw set, saw set का गलत चयन करना। तथा लास्ट ऑप्शन है nut thread beings worn out, यानी नट के थ्रेड्स का घिस जाना। इसका सही आंसर है स्ट्रेचिंग ऑफ ब्लेड। अगला क्वेश्चन है why breakage of teeth occur easily while sawing of thin walled work piece and start of cut. पहले कट और पतले वर्क पीस को कटते समय दांतें बहुत जल्दी घिस जाते हैं, इसका क्या कारण होता है? आपके ऑप्शंस हैं hand force is too big, हाथ का बल बहुत ज़्यादा होता है। दूसरा ऑप्शन है cutting section is too short, cutting section बहुत छोटा होता है। तीसरा ऑप्शन है coarse blade are too, coarse blade to be used, मोटे ब्लेड का उपयोग किया जाना चाहिए। चौथा ऑप्शन है hand force acts only upon few teeth, हाथ का बल केवल कुछ दांतों पर ही काम करता है। इसका सही आंसर है डी, हाथ का बल कुछ दांतों पर ही काम करता है। आमतौर पर आपने देखा होगा कि जब आप हेक्सॉइंग करते हैं तो हेक्सॉइंग करने के दम-, के समय, अ, कई बार एक गलती आप करते हैं कि हेक्सॉ, हेक्सॉइंग करते समय आप हेक्सॉ को एक ही हाथ से चलाने की कोशिश करते हैं। जब आप एक ही हाथ से हेक्सॉ को चलाते हैं तो उसके कारण हेक्सा के कुछ एरिया में ही, अ, अत्यधिक बल लगता है, अत्यधिक फोर्स लगता है। इसके कारण उतने पोर्शन के दांते घिस जाते हैं। तो इसलिए आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि जब आप हेक्सॉइंग करते हैं तो आप एक हाथ से जैसे फोर्स स्ट्रोक लगा रहे हैं तो दूसरे हाथ से आपको सपोर्ट लगा करके हेक्सा का स्ट्रोक कंप्लीट होना चाहिए, complete to and fro motion होना चाहिए। इस बात का ध्यान रखते हुए आपको हेक्सॉइंग करनी है। अगला प्रश्न आ चुका है आपके सामने, Which chisel used for squaring material as the corner joints? Corner और जॉइंट्स पर मटेरियल को चौकोर करने के लिए किस छेनी का उपयोग किया जाता है? आपके ऑप्शन है फ्लैट चीजल, सेकंड ऑप्शन है cross cut chisel, third option है डायमंड पॉइंट और चौथा ऑप्शन लास्ट ऑप्शन है half round nose chisel. C option इसका सही है, डायमंड कट छेनी या डायमंड पॉइंट चीजल। इस प्रश्न में आपके सामने एक फिगर दिया हुआ है जो कि एक हैमर का फिगर है। ये एक तरह का, ये एक बॉल पिन हैमर है। इसमें आपको बताना है कि जिस पोर्शन पे एक्स मार्क किया हुआ है इस एक्स मार्क का नाम क्या है। आपके ऑप्शंस हैं फेस, पीन, चीक या आई होल। इसका सही आंसर है सी, चीक।
अब आपके सामने एक फिगर दिया हुआ है जिसमें आपको एक चीज़ल दिख रहा है और चीज़ल का कटिंग एंगल भी यहाँ पर प्रदर्शित हो रहा है। अल्फ़ा बीटा गामा करके यहाँ पर प्रदर्शित किया जा रहा है। ये चीज़ल बेसिकली चिपिंग ऑपरेशन यहाँ पर करता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। तो आपको बताना है इसमें वाई, एक्चुअली यहाँ पर वाई लिखा है जबकि ये गामा है, ये फिगर में गामा दिखाई दे रहा है, तो इसको आप गा, गामा ही समझिए। तो ये गामा क्या है? आपके ऑप्शंस हैं rake angle, wedge angle, cutting angle तथा क्लियरेंस एंगल। इसका सही आंसर है ए, रेक एंगल। अगला प्रश्न आपके सामने जो है बहुत सिंपल सा प्रश्न है और ये प्रश्न उम्मीद करते हैं कि आप सभी को आता होगा, इसलिए क्योंकि ये फिजिक्स में भी आपने पढ़ा है। तो ये क्या है? Name the property of metal which can be drawn into wire without rupture. धातु के उस गुण का नाम बताइए जिसकी वजह से या जिससे, जिसके कारण वह बिना टूटे तार के रूप में खींचा जा सकता है। आपके ऑप्शंस हैं डक्टिलिटी, टेनेसिटी, इलास्टिसिटी या मेलेबिलिटी। इसका सही आंसर है ए, डक्टिलिटी, तन्यता। अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है। ये एक बहुत अच्छा प्रश्न है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, लेकिन और है तो बहुत इजी प्रश्न, लेकिन जो है इसे पूछा इस तरीके से गया है कि कई बार इसमें आप कंफ्यूज हो जाते हैं। तो क्वेश्चन को पहले पढ़ लेते हैं। What is the spindle movement of one division of a thimble which with spindle thread of 0.5 mm। यानी कि ये पूछ रहा है कि स्पिंडल का मूवमेंट अगर एक डिवीजन है थिम्बल पे और यदि स्पिंडल की थ्रेड 0.5 mm है तो स्पिंडल का मूवमेंट कितने mm होगा। यानी सीधी सी बात है कि ये आपसे इस क्वेश्चन में माइक्रोमीटर के लीस्ट काउंट की बात कर रहा है। माइक्रोमीटर का लीस्ट काउंट कैसे आप निकालते हैं? आप देखते हैं कि उसमें भी जो थ्रेड होती है उसकी पिच 0.5 mm होती है और उसके थिम्बल की कंप्लीट एक मूवमेंट एक डिवीजन आगे बढ़ाती है। कंप्लीट थिम्बल जब पूरा एक मूवमेंट कंप्लीट घूम जाता है तो एक डिवीजन आगे बढ़ता है। तो उस एक डिवीजन का मान आपसे पूछ रहा है, एक डिवीजन की वैल्यू आपसे पूछ रहा है। तो इसमें ज़्यादा कंफ्यूज होने की बात नहीं है। अगर माइक्रोमीटर की बात है तो माइक्रोमीटर का लीस्ट काउंट 0.01 mm होता है। ऑप्शन आपके सामने 0.1, 1 और 10 mm दिया हुआ है। कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। इसका सीधा सीधा आंसर ए है 0.01 mm। अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है। अगला प्रश्न आपके सामने वर्नियर कैलिपर को प्रदर्शित कर रहा है, वर्नियर कैलिपर की रीडिंग को प्रदर्शित कर रहा है। तो यहाँ पर एक वर्नियर कैलिपर की रीडिंग दी हुई है, आपको बताना है ये रीडिंग कितनी है। फिगर को अगर, पिक्चर को अगर आप गौर से देखेंगे तो गौर से देखने में आपको दिखाई देगा कि ये मेन स्केल डिवीजन और वर्नियर स्केल, ऊपर वाली जो स्केल है, ऊपर वाली स्केल मेन स्केल है और नीचे वाली स्केल वर्नियर स्केल है। ऊपर वाली स्केल में आप देखेंगे कि ये Three third thirty five thirty five M M को ये क्रॉस कर चुका है, यानी कि पैंतीस एम एम तो ये है ही है। अब आप देख सकते हैं चारों ऑप्शन में पैंतीस एम एम है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब पैंतीस एम एम देखने के बाद अब देखिए कि वर्नियर स्केल में, यानी वर्नियर स्केल का कौन सा वाला डिवीज़न किसी भी एक डिवीज़न से मैच कर रहा है। ये तो ऑलरेडी यहाँ पर शो भी कर रहा है कि वर्नियर स्केल का बीसवां डिवीज़न जो है वो मैच कर रहा है मेन स्केल से। तो अब वर्नियर स्केल का लीस्ट काउंट कितना होता है, वर्नियर कैलिपर का लीस्ट काउंट कितना होता है, point zero two M M होता है। वर्नियर कैलिपर्स का least count point zero two M M होता है और यहाँ पर बीसवां डिवीज़न मैच कर रहा है। तो अगर बीसवां डिवीज़न मैच कर रहा है तो पॉइंट ज़ीरो टू इंटू, मैं आपको करके दिखाता हूँ यहाँ पर, आपको यहाँ पर देखना है लीस्ट काउंट यहाँ पर जो होता है, एक सेकेंड हम इसे पेन को थोड़ा सा बारीक कर लेते हैं। Least count zero point zero two M M और बीसवां डिवीज़न है तो into zero point zero two M M, ये हो गया point four M M, zero point और थर्टी फाइव पॉइंट फोर। तो इसका सही आंसर होना चाहिए D, thirty five point four M M. और वर्नियर कैलिपर के बारे में डिटेल एक वीडियो हम अभी बना करके देंगे जिसमें आप वर्नियर कैलिपर की रीडिंग को बहुत आसानी से लेना सीखेंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अब आपके सामने एक वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर का फिगर यहाँ पर दिया हुआ है। आपने अभी वर्नियर कैलिपर की रीडिंग लेना देखा, आपने माइक्रोमीटर का रीडिंग लेने का जो है क्वेश्चन देखा। अब आपके सामने वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर है जिसकी रीडिंग आपको लेनी है। वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर में भी सेम जैसे वर्नियर वर्नियर कैलिपर्स में होता है, एक मेन स्केल होती है और इसी तरह से एक वर्नियर स्केल होती है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये वाली जो है ये, ये मेन स्केल है और ये जो है ये आपकी वर्नियर स्केल है, मेन स्केल और वर्नियर स्केल, ठीक है। अब इसमें सबसे पहले हम मेन स्केल की रीडिंग देखें तो मेन स्केल की रीडिंग में अब आपको देखना है कि मेन स्केल का कौन सा वाला डिवीज़न वर्नियर स्केल के ज़ीरो से मैच करता हुआ दिख रहा है। तो यहाँ पर अगर आप गौर से देखेंगे तो मेन स्केल का fortieth division, forty, forty one, forty one division जो है, इकतालीसवां डिवीज़न वर्नियर स्केल के ज़ीरो डिवीज़न से मैच करता हुआ दिख रहा है, यानी 41 डिग्री तो है ही है। तो यहाँ पर आप ऑप्शन भी देख सकते हैं, यहाँ पर चार ऑप्शंस में से एक ही ऑप्शन ऐसा है जिसमें 41 डिग्री यहाँ पर शो हो रहा है, तो 41 डिग्री तो है। तो वैसे तो आप डायरेक्टली इसको लगा सकते हैं, बी आंसर इसका सही होगा, लेकिन आप इसको भी देखें, आप इसका वर्नियर स्केल का भी रीडिंग देखें। वर्नियर स्केल में आप देख सकते हैं थर्टी, थर्टी के बाद में है ये फोर्टी, फिफ्टी, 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 तो पचासवां डिवीज़न मैच भी करता हुआ यहाँ पर प्रदर्शित कर रहा है। चालीस, पैंतालीस, हाँ, पचासवां डिवीज़न मैच करता हुआ दिख रहा है। तो जो इसकी एग्जैक्ट रीडिंग होगी वो 41 डिग्री 50 मिनट्स होगी। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। आज की क्लास का अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, what is the use of feeler gauge. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ही आसान भी है। फीलर गेज का इस्तेमाल किस लिए किया जाता है? आपके ऑप्शंस हैं check the width, check the height, check the length और check the gap between the mating parts. बहुत सिंपल सा आंसर है, डी है, check the gap between the mating parts. Feeler gauge का इस्तेमाल आप लोगों ने ज़्यादातर बेयरिंग का क्लियरेंस देखने के लिए किया होगा, और ना केवल बेयरिंग बल्कि कई, कई बार हम लोग मैटिंग पार्ट्स जैसे स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग है तो उनके बीच के भी गैप को मेजर करने के लिए फिलर गेज का इस्तेमाल हम करते हैं। तो सही आंसर डी है, check the gap between the mating parts. एक और अच्छा प्रश्न आपके सामने आ चुका है, वर्नियर कैलिपर की रीडिंग यहाँ पर मेजर करने के लिए आपको दी जा रही है। ये vernier caliper basically dial gauge vernier caliper है। यहाँ पर आप देख सकते हैं वर्नियर स्केल की जगह यहाँ पर एक डायल आपको प्रदर्शित हो रहा है, तो आपको यहाँ पर रीडिंग लेकर के बताना है। देखिए एक चीज़ ध्यान रखिए, आपकी ट्रेड में जो इस चैप्टर बेसिक फिटिंग चैप्टर से जो क्वेश्चंस बनते हैं, इस तरह के क्वेश्चंस ज़्यादातर बनते हैं, तो इन क्वेश्चंस को बहुत ज़्यादातर आपको ध्यान देना है कि जो भी प्रिसाइज मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स हैं उनकी रीडिंग्स लेने के लिए आपसे आ सकता है। ज़रूरी नहीं कि यही प्रश्न आए, लेकिन इस तरह के प्रश्न आपके पास आ सकते हैं, तो इनको बड़ा सावधानी से, बड़ा ध्यान से आपको करना है। अब आप देखिए यहाँ पर रीडिंग लेते समय आपको ये ध्यान देना है कि सबसे पहले जो आपका ऑप्शन सॉरी मेन स्केल है, मेन स्केल में कौन सा डिवीजन यहाँ पर क्रॉस कर चुका है। तो मेन स्केल में आप देखेंगे, मेन स्केल में बीस, पच्चीस, पच्चीस एम एम तो क्रॉस कर चुका है, पच्चीस एम एम ऑलरेडी क्रॉस कर चुका है, ठीक है। अब ये पच्चीस एम एम यहाँ पर क्रॉस कर चुका है और वर्नियर स्केल में आप देखेंगे, सॉरी वर्नियर स्केल नहीं, डायल गेज में आप देखेंगे, डायल गेज में आपका बीस, चौबीस, यानी कि चौबीस डिवीजन यहाँ पर दिखा रहा है, ठीक है। तो 24 एक डिवीजन का मतलब है यहाँ पर 0.05 mm। तो जब 24 के साथ में आप इसका गुणा करेंगे पॉइंट फाइव का, तो आपका आएगा लगभग 120। तो 25 प्लस 120 यानी 1.2, तो हो जाएगा ये 26। तो 26.2 यानी कि 26.2 यानी कि 26.2 mm इसकी एग्जैक्ट रीडिंग होगी। तो इसका सही आंसर है डी।
अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है what operation is carried out in gang drilling machine. Gang drilling machine में किस प्रकार का ऑपरेशन किया जाता है? आपके ऑप्शंस हैं आइडल ऑपरेशन यानी निष्क्रिय संचालन, दूसरा ऑप्शन है repeated operation of drilling, drilling का बार बार जब संचालन होता है इस तरह का ऑपरेशन, कंटिन्यूअस मिलिंग ऑपरेशन यानी निरंतर मिलिंग ऑपरेशन, तथा चौथा ऑप्शन है सक्सेसिव ऑपरेशन ऑफ ड्रिलिंग यानी ड्रिलिंग का क्रमिक संचालन। इसका सही आंसर है सक्सेसिव ऑपरेशन ऑफ ड्रिलिंग, जहाँ पर सक्सेसिवली ड्रिलिंग करने का काम जहाँ पर होना होता है वहाँ पर गैंग ड्रिलिंग मशीन का इस्तेमाल किया जाता है। अगला प्रश्न है which is the integral part of the stock in vernier bevel protector. Vernier bevel protector में स्टॉक का इंटीग्रल पार्ट कौन सा होता है? वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर आप लोगों ने देखा होगा। Vernier bevel protector angle measure करने का एक प्रिसाइज इंस्ट्रूमेंट है। तो आपको बताना है कि स्टॉक में कौन सा पार्ट उसमें लगा हुआ होता है वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर में। जाहिर है डायल लगा होता है। तो इसके ऑप्शंस आप देख लीजिए। ऑप्शन है डिस्क, डायल, ब्लेड और मेन स्केल। इसका सही आंसर बी है डायल। अगला प्रश्न फिर से आपके सामने आ चुका है फाइल से रिलेटेड। आपके सामने फाइल का फिगर दिया हुआ है। आपको यहाँ पर बताना है जो एक्स मार्क, जिस पार्ट का नाम एक्स यहाँ पर दिया हुआ उसका नाम क्या है एक्चुअली। इससे पहले भी एक क्वेश्चन आपसे पूछा था जिसमें फाइल के हील के बारे में पूछा था। यहाँ पर तो हील ऑप्शन तो नहीं है, बाकी ऑप्शन आप देख लीजिए, एज है, फेरूल है या शोल्डर है। तो इसका सही आंसर है फेरूल। एक्चुअली ये जो पार्ट है जिसको एक्स मार्क किया हुआ है, ये आपके हैंडल पे लगा हुआ एक मेटालिक रिंग टाइप का होता है, जो कि इस बात के लिए इंश्योर करता है कि जब आप हैंडल को फाइल में फिट करते हैं तो हैंडल जो अगर वुडन हैंडल है तो वो फटे ना, क्रैक ना हो, तो ये इसको इंश्योर करता है। तो ये फेरूल है। आज के वीडियो का अंतिम प्रश्न आपके सामने आ चुका है। आप आज के वीडियो का जो अंतिम प्रश्न है वह है which file is used to make the job close to the finishing job. Job को फिनिश्ड साइज के करीब लाने के लिए किस फाइल का उपयोग किया जाता है? तो आपके ऑप्शंस हैं single cut, curved cut, second cut या डबल कट। तो इस जॉब के फिनिश्ड साइज के करीब लाने की बात हो रही है, जॉब के की फिनिशिंग नहीं करने की बात हो रही। तो यहाँ पर आपको फिनिश्ड लाइन तक लाने के लिए आपको कर्व्ड कट फाइल की ज़रूरत, सॉरी सेकंड कट फाइल की ज़रूरत पड़ती है। तो इसका सही आंसर होगा सी, सेकंड कट फाइल। ठीक है, तो फिनिश्ड साइज़ के करीब लाना है इसलिए सेकंड कट, और अगर फिनिश्ड साइज़ तक लाना है तो फिर वो सिंगल कट हो जाएगा, फिर वो स्मूथ फाइलिंग हो जाएगी। तो ये थे आज की क्लास के 20 क्वेश्चन। उम्मीद करते हैं कि आज के ये 20 क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे और आपने नोट भी किए होंगे। देखिए एग्ज़ाम में एग्जैक्टली यही ये पॉसिबल नहीं है कि एग्जैक्टली यही क्वेश्चंस आ जाएं जो हमने आज डिस्कस किए हैं, लेकिन पैटर्न यही होता है, ये ज़रूरी है। आपके एग्ज़ाम्स में इसी तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो हम इसी तरह के क्वेश्चंस ला करके आपके एग्ज़ाम्स की प्रैक्टिस यहाँ पर करवाएंगे। आज जो हमने क्लास ली है, आज जो हमने 20 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, ये फिटर ट्रेड के बेसिक फिटिंग टॉपिक से हैं। बेसिक फिटिंग में ही आपके सारे बेसिक फिटिंग ऑपरेशंस आ जाएंगे, बेसिक फिटिंग ऑपरेशंस सारे आ जाएंगे। तो ये केवल 20 क्वेश्चन इस चैप्टर के नहीं है, इस क्वेश्चन में लगभग हमारे पास में करीब 150 के आसपास क्वेश्चंस हैं। तो 20-20 क्वेश्चन का हम वीडियो बनाएंगे, क्योंकि ज़्यादा वीडियो लंबा हो जाता है तो आप लोग देखते भी नहीं और उसमें बोरियत महसूस होती है। तो हम ज़्यादा लंबे वीडियोज़ नहीं बनाएंगे, 20-20 क्वेश्चन के वीडियोज़ बनाएंगे। तो इनको आपको देखना है, नोट डाउन करना है और तैयारी इसी हिसाब से करनी है, इसी तरीके से करनी है कि आप एक तरह के सारे क्वेश्चंस डिस्कस करें, एक ही तरह के जो सारे क्वेश्चंस हैं उनको आप इस तरह से तैयार करें कि वो आपके समझ में आ जाए और कभी भी आप किसी के सामने प्रदर्शित करना चाहें, किसी के सामने अगर आप समझाना चाहें तो आप आसानी से समझा सकें। उम्मीद करते हैं आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा और आपको ये जानकारी काम की लगी तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और साथ ही साथ चैनल में अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे हमारे आने वाले वीडियोस आपसे मिस ना हो। हम आपके Madhya Pradesh ITI TO के fitter trade के एग्ज़ाम्स की कंप्लीट तैयारी करवाएंगे और इसके लिए हम रोज़ वीडियो लेकर के आएंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।